नमस्ते प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक टेबल बनाने जा रहा हूँ, जो ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल जिसे हम कहते हैं, आपको याद होगा, क्लास 10 से ट्रिग्नोमेट्रिक शुरू हो जाती है, तो वहाँ पर जो 8.2 एक्ससाइज है, पहली बात तो पूरी की पू टेबल की वैल्यू की जरूत पड़ेगी, तो वहाँ पर भी आपको यह चीज काम आएगी, तो दो क्वेस्टन तो कम से कम 10th क्लास में इस चीज़ के यह हो जाएंगे, 11th में तो यह बहुत ज़्यादा यूज़ेवल है, बहुत सारी जगह यूज़ेवल है, इवन कैलकुल में आप रफ साइड में ट्रिग्नोमेटिक टेबल बना लो, और फिर एक्जाम में आराम से काम करिए, मैं बहुत आसानी से एक तरीका बताऊंगा, उसे आप फॉल्लो करेंगे, तो आपकी एक बहुत वड़ी प्रोब्लम सॉल्ड हो जाएगी, जैसे मैंने टेबल यहां त पड़े ही 10th क्लास में, वो है 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री, अब आप दो मिनट के लिए विलकुल सांती से इस टेबल को देखो, मैं आप वो बनाने का तरीका बताता हूं, और दो मिनट में ही आपका दो पस्टन आपके तियार हो जाएग आप इसके अपन 4 कर दीजिए, इसको भी अपन 4 कर दीजिए, इसको भी अपन 4 कर दीजिए, इसको भी अपन 4 कर दीजिए, और इसको भी अपन 4 कर दीजिए, बहुत सिंपर काम है अभी तब का, उसके बाद में आप इन सभी पर रूट का साइन लगा दीजिए, सभी में ज 0 upon 4 यानि की 0 और 0 का root भी क्या होगा 0 अब देखना आप दियाद से उसके बाद में 1 का root 1 होता है और 4 का root होता है 2 उसके बाद में 1 का root 1 और 2 का root होता है बनगा है root 2 3 का root 3 और 4 का root 2 और 1 का root 1 अब यह होगे हमारी sin theta की value sin theta की value को अगर हमें cos theta में convert करना है तो आप इसको twist कर दीजे tilt कर दो इसको पूरा का पूरा यानि की ये value आपकी सीधी यहां पर आजाएगे मतलब जो value sin 90 की होगी same value cos 0 की होगी आप कुछ मा सोचे जादा आप केवल इससे twist कर दीजे तो ये value आजाएगी obviously यहां पर root 3 upon 2 फिर value आजाएगी 1 by root 2 फिर value आजाएगी 1 upon 2 और फिर value आजाएगी यहां पर 0 agree? बहुत simple काम है इसके बाद में आपने ये formula आपको कूब आता होगा कि 10 theta जो होता है वो sin theta upon cos theta के equal होता है मतलкт sin theta के value को अगर हम cos theta के value से divide करें तो 10 theta के value आजाएगी तो 0 को ये 1 value आजाएगी 0 को अगर हम 1 से divide करेंगे तो 0 आएगा इसको अगर हम इससे divide करेंगे तो 2 से 2 cancelled हो जाएगा और value आजगी 1 by root 3 सेम चीज़ को डिवाइड करेंगे ओमेसली 1 आता है 2 से 2 डिवाइड हो जाएगा कट जाएगा दो रूट 3 आएगा और यह आपको पता होगा कि any number divided by 0 is not defined अभी तक mathematics को यह defined नहीं पता है means इसे हम end इरते और कभी-कभी हम इस symbol से इसे indicate करते हैं आप यह जानते होगे कि cac theta जो है वो sin theta का inverse होता है sin theta की value cac theta की value के उल्टी होती है और cac theta की value sin theta के value के inverse होती है अब आप देखिये 0 का उल्टा अगर आप करेंगे means 1 upon 0 तो 1 upon 0 जो होगा वो होगा not defined understand it इसके बाद में अगर आप आप 1 upon 2 को उल्टा करेंगे मिस उल्टे का मतलब होता है 1 upon 0 means 1 upon 1 upon 2 तो it will be 2 यह होजाएगा आपका root 2 यह होजाएगा आपका 2 by root 3 और यह होजाएगा आपका 1 का inverse भी 1 अब उसके बाद में sec theta sec theta आपको पता होगा cos theta का inverse होता है मतलब 1 का inverse 1 होगा root 2 इसका inverse होगा 2 और इसका inverse होगा not defined अब उसके बाद में 10 theta 10 theta inverse होता है cos theta का 10 theta into cos theta is equal to 1 10 theta is equal to 1 upon cos theta 10 theta cos theta का uta होता है अब 0 का uta 1 upon 0 means not defined 1 upon root 3 का uta 1 über 3 1 über 1 होता है यह 1 by रूट 3 और यह 10 ठीटा यह पर है आपका 10 ठीटा का उल्टा करेंगे तो यहाँ पर आएगा आपका 10 ठीटा की वैल्व है वो अगर आप देख रहे हो जहां से तो 10 ठीटा की वैल्व में tilt हो जाती है कोट ठीटा के लिए तो यह टेबल आपको बनकर तयार हो गई इसे बनाने में हाड़री आपको डो मिंट लगेंगे आफ्र दुबारा से चेक तर दीजिए साइन ठीटा, कोट ठीटा, टैन ठीटा, सैट ठीटा और कोट ठीटा के वन आपको इतना पता होना चाहिए कोट ठीटा, सैट ठीटा, कोट ठीटा, कोट ठीटा के रिए रिश्यो के इकवल होता है, कोट सैट ठीटा होता है वन आपकों सैट ठीटा के एकवल, और सैट ठीटा होता है वन आपकों कोट ठीटा के इकवल, टैन ठीटा और कोट ठीटा आपस में इनवर्स होते हैं, तो यह आपको ये टेबल आपको अच्छी लगे और समझ आए ओविसली समझ आएगी या आएगी मैंने आपको ट्रिक बताईए आप सेयर जरूर करिए अपने दोस्तों के साथ में और इस तरीके की चीजे मैं आपको आगे भी और वीडियो के थुरू देता रहूँगा अगर आपको इस प्येसल कुछ पूछना चाहते हैं तो जरूर कमेंट वेक्स में कमेंट करें मैं आपको उस तरीके की वीडियो बनाऊगा All the very best, thank you very much